Hello guys, this is Naman and you are watching Creator Creative. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सर्किट विजार्ड Software के बारे में, जिसमें आप अपनी पीसीबी को डिज़ाइन कर सकते हो, सिमुलेट कर सकते हो। और वैसे कई सारे सॉफ्टवेयर्स मार्केट में अवेलेबल है पीसीबी डिज़ाइनिंग के लिए, पर हम अभी सर्किट विजार्ड का यूज़ करने वाले हैं। और आप वैसे डिपट्रेस या सर्किट डिज़ाइनिंग से भी PCB Design कर सकते हो। मुझे सर्किट विजार्ड काफ़ी ज़्यादा ईजी और अच्छा लगा, क्योंकि इसके अंदर हम सर्किट को सिमुलेट भी कर सकते हैं और सर्किट की जो पीसीबी है उसको डिज़ाइन भी कर सकते हैं। ये जो Software है ये ऑटोमेटिक सर्किट की पीसीबी को डिज़ाइन करता है, हमको कुछ नहीं करना होता, ये ऑटोमेटिक आपकी पीसीबी को डिज़ाइन करके दे देगा। बस आपको अपना सर्किट जैसा आपको दिया हुआ है वैसा इसमें डिज़ाइन करना है। तो सबसे पहले हम सर्किट विजार्ड को ओपन कर लेंगे। मैंने इसको ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, आप इसको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद में आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा जब आप इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पे कई सारे सैम्पल सर्किट्स भी दिए हुए हैं। तो देखिए आप यहाँ पे काफ़ी सारे सैम्पल सर्किट दिए हुए हैं, एडवांस सर्किट, बेसिक सर्किट। तो आप जिस भी तरह का सर्किट आपको पहले से रेडीमेड चाहिए बना हुआ, तो आप वो भी इसमें से ले सकते हैं। और आप देखना चाहे कोई सर्किट तो इसमें वो भी देख सकते हैं। जैसे कि ये सर्किट एक सिंपल फाइव वोल्ट का सिंपल सा एक बल्ब, इसको ऑन ऑफ करने के लिए ये सर्किट है। तो हम उसको यहाँ प्ले करके देखते हैं। तो जैसे ही आप इस स्विच को ऑफ करोगे तो ये ऑफ हो जाएगा, और जैसे ही स्विच ऑन होगा तो ये अब दिस टू वे स्विच है, तो एक टाइम पर बजर ऑन होगा, एक टाइम पर लाइट ऑन होगी। तो ये आपका सर्किट इसमें बनाया हुआ है। वैसे ही आप इसमें कई सारे सर्किट खुद से डिज़ाइन कर सकते हैं। हम एक एग्जांपल के लिए हम इसमें एक सिंपल सा सर्किट बना के देखेंगे कि हम कैसे इसके अंदर सर्किट को सिमुलेट कर सकते हैं और कैसे सर्किट बना सकते हैं। तो सर्किट डिज़ाइन करने के लिए आपको फाइल पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करने के बाद में न्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको कुछ इस तरह का एक डायलॉग बॉक्स दिखेगा, इसमें आपको सिंपल ओके क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके पास एक न्यू विंडो आ जाएगी जिसमें आप अपना सर्किट डिज़ाइन करोगे। तो हम यहाँ पे एक सिंपल सा सर्किट ले लेते हैं वाटर लेवल इंडिकेटर का। मैं यहाँ पे आपको सिर्फ एक एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ आप कैसे सर्किट इसमें डिज़ाइन कर सकते हैं। तो वाटर लेवल इंडिकेटर का सर्किट है, हम इसको अभी इस सर्किट सिमुलेट सर्किट विजार्ड में सिमुलेट करके देखेंगे और उसके बाद में इसकी PCB Design करेंगे। तो ये सिंपल सा सर्किट है जिसमें चार, तीन एलईडी, एक बजर और चार ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। तो आप इसमें देख सकते हैं जब वाटर टैंक फुल हो जाएगा, जैसे ये वाटर टैंक यहाँ पे दिया हुआ है, जब ये वाटर टैंक फुल हो जाएगा तो जो बजर है वो बजने लगेगा। तो ये सिंपल सा सर्किट है, हम इसको डिज़ाइन कर लेते हैं। इसके बाद में आपको सर, सबसे पहले सर्किट में देखना है आपके कंपोनेंट्स क्या क्या है। तो हमारे सर्किट में जो कंपोनेंट्स दिए हुए हैं ट्रांजिस्टर, तो आपको यहाँ पे जाकर के ट्रांजिस्टर सेलेक्ट करना है। यहाँ पे काफ़ी सारे कंपोनेंट्स दिए हुए हैं, कंपोनेंट और सब तरह के इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह। आपको सीआरओ या मल्टीमीटर भी आप यूज़ करना चाहते हैं Circuit Simulation के टाइम पर, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमको अभी ट्रांजिस्टर यूज़ करना है, तो हम ट्रांजिस्टर लेंगे। यहाँ देखिए ट्रांजिस्टर लिखा हुआ है, हम इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद में इसमें ये ट्रांजिस्टर आ जाएगा। अब हमारे सर्किट के अंदर हमारे एन पी एन ट्रांजिस्टर लगा हुआ है तो हम एन पी एन ट्रांजिस्टर पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में सिंपल से इसको यहाँ ड्रैग करके ले आएंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा यहाँ पे ट्रांजिस्टर आ चुका है। ऐसे ही हमको चार ट्रांजिस्टर चाहिए, तो हम इस पर पहले सबसे पहले इसकी वैल्यू सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आप ये देख सकते हैं यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं लिखी हुई है, सिर्फ एन पी एन ट्रांजिस्टर लिखा हुआ है। तो इसकी वैल्यू सेट करने के लिए आप इस पर डबल क्लिक कीजिए। उसके बाद में यहाँ पे आइडियल लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से इसकी वैल्यू ले सकते हैं, जिस जो भी वैल्यू का आपको ट्रांजिस्टर चाहिए तो आप वो ले सकते हैं यहाँ से। अभी जो हमारा सर्किट हम डिज़ाइन कर रहे हैं इसमें B C five four seven का ट्रांजिस्टर यूज़ हुआ है, तो हम B C five four seven transistor ढूंढ लेते हैं इसमें। उसके बाद में उस पर क्लिक करेंगे तो ये जो ट्रांजिस्टर हमने इसमें सेलेक्ट किया है वो B C five four seven transistor की वैल्यू से सेट हो जाएगा। इसके बाद में आप इसको सिंपल कॉपी कीजिए और पेस्ट कर लीजिए। उसके बाद में आपको यहाँ पे चार ट्रांजिस्टर लगाना है, तो हम सिंपल से यहाँ चार ट्रांजिस्टर पेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ चारों ट्रांजिस्टर लग चुके हैं। फिर इन ट्रांजिस्टर से एक बजर कनेक्ट है और तीन एलईडी कनेक्ट है, तो हम यहाँ पे एलईडी ले लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये डायोड है, हमको एलईडी सेलेक्ट करनी है, तो आप इसमें वापस से इस पर क्लिक कीजिए और इसमें LED, LED display light emitting diode दी हुई है, तो इस पर लाइट इमिटिंग डायोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कई सारी एलईडीज आ जाएगी। हम यहाँ सिंपल एक एलईडी ले लेते हैं। उसके बाद में इसको सेलेक्ट करके रोटेट कर लेते हैं। इसके बाद में जब ये रोटेट हो जाए तो अब देख सकते हैं इसका एंड साइड जो है सर्किट के अकॉर्डिंग एंड साइड जो है वो ट्रांजिस्टर की तरफ है, तो हम इसको वैसे ही प्लेस कर लेंगे यहाँ पर। इसके बाद में हमको चाहिए एक रजिस्टर, तो हम इसमें से रजिस्टर भी सेलेक्ट कर लेते हैं। ये रजिस्टर्स है, यहाँ पे आप रजिस्टर सेलेक्ट करें और यहाँ से रजिस्टर को क्लिक करके यहाँ पे पेस्ट कर ले। इसके बाद में इसको भी हम रोटेट कर लेते हैं। इस पर आप सेलेक्ट करें और कंट्रोल are दबा के आप इसको रोटेट कर सकते हैं। ये रजिस्टर भी हमारा रोटेट हो गया। अब इसके बाद में आप देख सकते हैं सर्किट में जो हमको वैल्यू दी है रेजिस्टेंस की, वो दी है 220 ओम। तो 220 ओम का हम इसको वैल्यू सेट करनी पड़ेगी, तो आप इस पर रेजिस्टेंस पे डबल क्लिक करें। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं वैल्यू है, तो यहाँ पे वैल्यू में आप लिख सकते हैं 220। यहाँ मैंने 220 लिख दिया। इसके बाद में इसकी जो ये किलो ओम में दिया हुआ है तो इसको किलो को हटा दीजिए यहाँ से, किलो ये मेगा, तो ये जीरो हो गया। इस वक्त इसकी वैल्यू हो गई 220 ओम। अब इसके ओके क्लिक कर दीजिए, कर देंगे तो ये हो जाएगा 220 ओम का रेजिस्टेंस। अब इसको कॉपी कर रहे हैं और पेस्ट कर दीजिए। हमको यहाँ पे तीन रेजिस्टेंस चाहिए तो हम यहाँ तीन रेजिस्टेंस लगा लेते हैं। सेम वैल्यू के तीन रेजिस्टेंस यहाँ पे पेस्ट हो जाएंगे। इसके बाद में तीनों को लगने के बाद में अब यहाँ पे हम एलईडी का कलर सेट कर लेते हैं। यहाँ पे आपको जिस भी कलर की एलईडी सेट करनी है आप वो भी कर सकते हैं। जैसे इसमें अभी रेड कलर की एलईडी सेट हो रखी है तो हम ये रेस्ट को रेड कर लेते हैं और एलईडी को भी कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर लेते हैं।
ये एलईडी हमने पेस्ट कर ली। इसके बाद में आप तीनों अगर एलईडी का कलर अलग अलग रखना चाहते हैं तो अलग अलग रख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर जो इस एलईडी का कलर है वो येलो कर रहा हूँ और जो थर्ड एलईडी है इसका जो कलर है मैं यहाँ पे ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में आप इसके सिंपल कनेक्शन कीजिए जैसा आपको सर्किट में दिया हुआ है। जैसे ट्रांजिस्टर का जो कलेक्टर टर्मिनल है वो रेजिस्टेंस से कनेक्ट है, तो आप यहाँ पे सिंपल वैसे ही कनेक्शन कर लीजिए जैसे आपको सर्किट में दिए हुआ है। तो हमने एलईडी और रजिस्टर एंड ट्रांजिस्टर को तो कनेक्ट कर लिया। इसके बाद में जो यहाँ पर एक बज़र भी लगा हुआ है, तो बज़र हम यहाँ से ले लेते हैं। इन्हीं कंपोनेंट्स में आपको बज़र भी मिलेगा। जैसे ऑडियो के अंदर ये बज़र मिल गया, तो इस बज़र पे क्लिक करके आप इसको यहाँ ले आए और उसको कंट्रोल are दबा के रोटेट कर ले। ये बज़र भी हमारा रोटेट हो गया, एक्चुअली उल्टा हो गया, तो हम इसको सीधा कर लेते हैं। अब ठीक है, तो इसको भी हम जैसा कनेक्शन हमको दिया हुआ है वैसे ही कनेक्ट कर लेते हैं। तो बजर भी हमारा ट्रांजिस्टर से कनेक्ट हो गया। इसके बाद में हमको चाहिए पावर सप्लाई। पावर सप्लाई के लिए इसने सर्किट में जो वोल्टेज की यूज़ हुआ है वो नाइन वोल्ट है, तो नाइन वोल्ट की बैटरी हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। पावर सप्लाई पे क्लिक करके आप यहाँ से बैटरी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे नाइन वोल्ट की बैटरी यहाँ दी हुई है, तो ये नाइन वोल्ट की बैटरी को आप बाहर लेके आए और जहाँ भी आपको उसको सेट करना है वहाँ पे रख दे। उसके बाद में जो बज़र का एक टर्मिनल है वो नाइन वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट है, तो ये हम नाइन वोल्ट की बैटरी से के पॉजिटिव से इसको कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद में सारी डायोड्स के जो पी टर्मिनल है उसको बैटरी से कनेक्ट कर देंगे। तो ये भी हमने कनेक्ट कर दिया। इसके बाद में जो ट्रांजिस्टर का एमिटर टर्मिनल है वो बैटरी के नेगेटिव से कनेक्ट होगा, तो हम यहाँ से इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। बैटरी के नेगेटिव से सभी ट्रांजिस्टर को कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब हमारा जो एमिटर टर्मिनल है वो भी कनेक्ट हो चुका है। अब हमको बेस टर्मिनल को वाटर में कनेक्ट करना होता है, वाटर में डालना होता है, पर अभी हमारे पास तो हम सिमुलेट करके देख रहे हैं, इसके अंदर हमारे पास वाटर अवेलेबल नहीं होगा, तो हम यहाँ पे सिंपल एक स्विच का यूज़ कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ए बी सी डी और एक नाइन जो पॉजिटिव टर्मिनल है एक और जा रखा है। हमारे यहाँ पे पाँच टर्मिनल्स जो है वो वाटर में गए हैं, तो हम यहाँ पाँच चार स्विच ले लेते हैं। एक को तो हमको स्विच लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बाकी चार को स्विच लगाना पड़ेगा, तो हम यहाँ स्विच का यूज़ कर लेते हैं क्योंकि वाटर तो हम इसमें यूज़ कर नहीं सकते। तो स्विचेस के लिए आप यहाँ देख सकते हैं, ये स्विचेस लिखा हुआ है यहाँ पे, स्विचेस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको स्विच मिल जाएंगे। यहाँ पर कई तरह के स्विच दिए हुए हैं, आपको जिस भी तरह का स्विच यूज़ करना है वो आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं S P S T switch use कर रहा हूँ तो यहाँ मैं S P S T switch को लेकर के पेस्ट कर दूंगा। उसके बाद में आप इसको भी रोटेट कर लें तो ये स्विच भी रोटेट हो गया। इसके बाद में आप इस स्विच को, ये स्विच आपको जहाँ भी सेट करना है आप वहाँ पे सेट कर सकते हैं। ये हम यहाँ पे इसको स्विच को सेट कर लेते हैं। इसके बाद में हमको ऐसे चार स्विच चाहिए तो हम यहाँ पे इसकी, इसको कॉपी करके और पेस्ट कर लेंगे। तो एक और स्विच यहाँ लग गया। ये चारों स्विच हमने कनेक्ट कर लिए। इसके बाद में जो बैटरी का पॉजिटिव है वो हम डायरेक्टली इससे कनेक्ट कर देंगे, एक स्विच चारों स्विच के कॉमन करके एक टर्मिनल को, और बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट कर देंगे। तो ये बैटरी के पॉजिटिव से भी कनेक्ट हो गया। इसके बाद में सभी ट्रांजिस्टर के जो बेस टर्मिनल है उनको इन स्विचेस से कनेक्ट कर देंगे। तो हम बेस टर्मिनल को कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे ये भी कनेक्ट हो गए। इसके बाद में आप इन स्विचेस के नाम रख दीजिए, आप जो भी नाम यहाँ रखना चाहिए। हम यहाँ पे एस डब्ल्यू फोर ही इसको छोड़ देते हैं स्विच के नाम को। तो अभी हमारा सर्किट जो है कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको टेस्ट करेंगे। तो टेस्ट करने के लिए आपको यहाँ पे सिंपली प्ले के बटन पे ऊपर आप देख सकते हैं रन आ रहा है। रन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये सर्किट स्टार्ट हो गया। अभी आप देख सकते हैं कोई भी एलईडी ग्लो नहीं कर रही, क्योंकि जो स्विचेज है वो सारे ऑफ कंडीशन में है। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे स्विच को तो देख सकते हैं यहाँ ग्रीन एलईडी का मैंने स्विच ऑन किया तो ग्रीन एलईडी ग्लो करने लग गई। इसका मतलब वाटर की जो लेवल है, जैसी ही वाटर इस ग्रीन लेवल तक आएगा तो ये ग्रीन एलईडी ग्लो करने लगेगी। इसी तरीके से आप सारे स्विचेस को ऑन करके देख सकते हैं। जैसे ये येलो एलईडी ग्लो करने लगी और ये रेड और ये बजर। बजर का आप सिंबल यहाँ देख सकते हैं, जो बजर का यहाँ सिंबल आ रहा है, इससे पता चल रहा है कि बजर हमारा ऑन हो चुका है। अब हमारा सर्किट जो है सिमुलेट हो चुका है। उसके बाद में हमको PCB Design करनी है। PCB Design करने के लिए आप सबसे पहले सर्किट का जो सिमुलेशन चल रहा है इसको स्टॉप कर दे। स्टॉप करने के बाद में प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद में हमें सर्किट सिंबल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ मिलेगा आपको एक कन्वर्ट टू पीसीबी लेआउट। जब आप कन्वर्ट टू पीसीबी लेआउट करेंगे तो आपको सिंपली इसमें कुछ चेंज नहीं करना है, इसको सिर्फ नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद में आपसे पूछेगा आप किस तरीके से PCB Design करना चाहते हो, thick track, normal tracks, thin tracks, आप किस तरह की PCB Design करना चाहते हो, डबल साइडेड हो, जो भी आप जिस भी तरह की आपकी रिक्वायरमेंट है PCB Design करने की, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे मैं यहाँ पे थिक ट्रैक ले रहा हूँ, मतलब जो ट्रैक्स है वो ठीक होंगे हमारी पीसीबी के कॉपर जो ट्रैक होंगे वो। उसके बाद में मैं सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ सिंपल से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे जो पीसीबी की शेप है वो कैसी चाहिए, रेक्टेंगुलर चाहिए, सर्कुलर चाहिए, आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं रेक्टेंगुलर सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सब कुछ हो चुका है सेटअप। उसके बाद में कन्वर्ट पे क्लिक करना है। कन्वर्ट करते ही आपकी पीसीबी आप देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आपके सारे कंपोनेंट प्लेस होने लग गए और आपकी जो पीसीबी है वो आपको रेडी मिलेगी कुछ ही सेकंड्स में, मिनट भी नहीं लगते यहाँ पे, सेकंड्स में आपको पीसीबी आपको कंप्लीट मिल जाएगी और आपको कुछ नहीं करना पड़ा। आपने अपना सर्किट डिज़ाइन किया, उसको सिमुलेट किया, उसके बाद में आपका सर्किट जो है कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप एक डायलॉग बॉक्स आया जिसमें लिख रहा है automatic routing complete, 91% of net connection were successfully routed. तो हमारी जो पीसीबी है वो कंप्लीट बन चुकी है। उसके बाद में ओके पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं हमारी जो पीसीबी है वो कंप्लीट हो चुकी है। और अब हम इस पीसीबी को भी रन करा के देख सकते हैं। इसमें जैसे आप पावर सप्लाई या कुछ भी कनेक्टर्स आप लगाना चाहते हो तो वो भी लगा सकते हो। तो बहुत कम टाइम में ये PCB Design कर दिया Software ने, तो मुझे तो काफ़ी अच्छा Software लगा। अगर आपको भी Software अच्छा लगता है तो आप डाउनलोड करके इसका यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए और डालता रहूँगा। अगर आपको कोई भी इस वीडियो से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो हम अब इस पीसीबी को ऑन करके देख लेते हैं। तो ऑन करने के लिए आपको सिंपली एक पावर सप्लाई की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप पावर सप्लाई के लिए सबसे पहले वोल्ट मिनट, इसमें सब आप नीचे नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पावर सप्लाई मिलेगी। ऑफ बोर्ड कंपोनेंट, हमको ऑफ बोर्ड कंपोनेंट्स ये जो अभी हम यूज़ कर रहे थे वो ऑन बोर्ड कंपोनेंट्स थे। अब हम ऑफ बोर्ड कंपोनेंट का यूज़ करेंगे। तो पावर सप्लाई पे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ बैटरीज दिखाई देगी। तो हम यहाँ बैटरी पे क्लिक करेंगे, उस बैटरी को यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे। तो बैटरी का जो पॉजिटिव है इसके देखो यहाँ पे पॉजिटिव दिखा रखा है, यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव बैटरी का। तो हम इसको इससे कनेक्ट कर लेंगे। जैसे बैटरी के पॉजिटिव को यहाँ से कनेक्ट करेंगे, ये बैटरी का पॉजिटिव है, ये हमने कनेक्ट कर लिया। और बैटरी के नेगेटिव को सर्किट के नेगेटिव से कनेक्ट कर लेंगे। तो सर्किट के नेगेटिव से कनेक्ट हो गया। उसके बाद में हम यहाँ स्विच कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको दिखा रखे हैं, यहाँ पे एस थ्री क्यू दिया हुआ है, एस वन दिया हुआ है। तो हम यहाँ पे सारे स्विचेस दिए हुए हैं। तो स्विचेस को करने के लिए हम यहाँ पे सिंपल एक स्विच सेलेक्ट कर लेते हैं। स्विच दिया हुआ है, कौन सा स्विच आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। हमने वहाँ पे S P S T switch लिया था, तो हमने पावर सप्लाई कनेक्ट कर ली। उसके बाद में हम स्विच कनेक्ट करेंगे। हमने वहाँ पर S P S T switch connect किया था, तो हम यहाँ पे S P S T switch ले लेते हैं। उसके बाद में आप यहाँ पे इसको सिंपली पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद में आप इसके जो सॉकेट दिए हुए हैं ये सभी हमने वहाँ पे जो स्विचेस यूज़ किए थे उन्हीं के सॉकेट्स है। तो आप यहाँ पे कोई भी एक सॉकेट को सेलेक्ट करके देख सकते हैं। जैसे हम अभी इस सॉकेट से कनेक्ट करते हैं, सॉकेट जिसका भी जिस भी एलईडी का होगा वो एलईडी ग्लो करने लगेगी। तो हम यहाँ पे स्विच को इससे से कनेक्ट कर देते हैं।
तो हमने यहाँ पे स्विच को जो है इससे कनेक्ट कर दिया। इसके बाद में स्विच हमारा कनेक्ट हो गया। अब आपको सिंपली एक सर, अपने सर्किट को रन कराना है। रन के बटन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपका सर्किट जो है रन होने लगेगा। अभी आप देख सकते हैं एक भी एलईडी ग्लो नहीं कर रही क्योंकि हमारा स्विच जो है वो ऑफ है। जैसे आप इसको ऑन करेंगे तो देखिए ग्रीन एलईडी ग्लो करने लगी है। आप यहाँ देख सकते हैं ग्रीन एलईडी ग्लो हो चुकी है। जैसे आप स्विच ऑफ करेंगे तो बंद हो जाएगी, ऑन करेंगे तो ऑन हो जाएगी। तो सर्किट जो है हमारा प्रॉपर वर्क कर रहा है इस पीसीबी के अंदर। तो आप देख सकते हैं पीसीबी हमारी कंप्लीट है, हमने Circuit Simulate करके देख लिया। उसके बाद में आप यहाँ पे कई सारे ऑप्शन दे रखे हैं, नॉर्मल, करंट फ्लो, आप यहाँ पे देख सकते हैं नॉर्मल, अभी हमारा जो सर्किट है ये नॉर्मल सर्किट आ गया। इसके बाद में रियल वर्ल्ड में ऐसा सर्किट दिखाई देगा हम जब कनेक्ट करेंगे तो। और करंट फ्लो, करंट फ्लो भी आप देख सकते हैं अभी हमारे जो सर्किट में करंट किस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, आप यहाँ देख सकते हैं जो करंट है वो बैटरी के पॉजिटिव से होकर के जा रहा है और वापस बैटरी के नेगेटिव में जा रहा है। स्विच में आप किस तरीके से करंट फ्लो कर रहा है, ट्रांजिस्टर में किस तरीके से करंट फ्लो कर रहा है, नहीं कर रहा, जो भी आप देख सकते हैं। कई देखिए आप यहाँ पे जिस एलईडी, जो एलईडीज ऑफ है वो अभी उनमें कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है, उनमें कोई भी करंट फ्लो नहीं हो रहा है। बाकी जो एक ग्रीन एलईडी ऑन है इसमें करंट फ्लो दिखाई दे रहा है। लॉजिक लेवल्स भी आप देख सकते हैं, लॉजिक लेवल में। उसके अलावा आप यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हुए हैं आपको। खाली पीसीबी अपनी देखनी है, ब्लैक पीसीबी किस तरीके से दिखाई देगी, तो ये ब्लैक पीसीबी। उसके बाद में आपको प्रिंट निकालने के लिए यहाँ पे कंट्रोल प्लस पी आप जैसे ही प्रेस करेंगे तो आपका प्रिंट का जो पैनल है वो खुल जाएगा। ये देखिए आप यहाँ कंट्रोल प्लस पी करके यहाँ पे प्रिंट दे सकते हैं। जो भी एक्चुअल साइज़ है वो इसकी प्रिंट होकर के आ जाएगी। आपको यहाँ पे सिंपली एक ए फोर साइज़ का पेपर सेलेक्ट करना होगा। अभी यहाँ पे मैं प्रिंट नहीं दे रहा हूँ तो इसलिए मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। अब हमारा जो सर्किट है वो कंप्लीट हो चुका है। मैंने आपको पूरी इसका ट्यूटोरियल बता दिया कैसे आप इसमें Circuitdesign कर सकते हैं, कैसे आप इसके अंदर अपने सर्किट को सिमुलेट कर सकते हैं। ये बहुत सिंपल और बहुत ईजी कहे तो उसको आप बहुत फास्ट आप अपनी पीसी को डिज़ाइन कर सकते हैं। आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने सर्किट को बहुत कम टाइम में डिज़ाइन कर लेंगे। तो गाइज़ आपको एक वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और अच्छी नहीं लगी तो प्लीज़ अनलाइक करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए गाइज़, मैं ऐसी वीडियोस कई सारी डालता रहूँगा ताकि आपको हेल्प मिलती रहे। और अगर आप कोई वीडियो चाहते हो जिससे रिलेटेड या कोई भी टॉपिक से रिलेटेड तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और आपको ये वीडियो कैसी लगी आप इसका कमेंट करके नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you guys for watching this video.